Hello everyone, welcome to all on Matrix Classes. बेटा आज जो अपन डिस्कस करने वाले हैं वो है हमारे पास ट्रायंगल्स के कुछ प्रोफाइल्स जो किसके ऊपर बेस्ड हैं, basic proportionality theorem. I hope so आप सब लोगों ने मेरा पहला वाला वीडियो ज़रूर देखा होगा जिसके अंदर मैंने आप लोगों को बीपीटी और कन्वर्स ऑफ बीपीटी के रेस्पेक्ट में दोनों थ्योरम्स को करवाया था और वहाँ पर अपन ने बहुत सारे डिस्क्रिप्शंस देखे थे क्वेश्चंस के किस तरीके से होते हैं, मतलब थ्योरम्स किस तरीके से वैलिड होती है। ठीक है, एक बार और रिवाइंड करा देता हूँ एक बार आपको बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम जिसके अंदर अपन ने बीपीटी के अंदर देखा था, हमारे पास एक ट्रायंगल था और उस ट्रायंगल के रेस्पेक्ट में अपन ने इसको मेंशन किया था ए बी सी और यहाँ पर एक बोला गया था कि ये एक हमारे पास रेशियो के अंदर डिवाइड करना चाहिए। क्या बोला था कि कोई भी लाइन सेगमेंट जो आपने ड्रॉ करी है वो parallel to one side of the triangle to intersect the other two sides, जो इंटरसेक्ट कर रही है दूसरी दो साइड्स को इन द रेशियो किसमें, A D upon D B, A D upon D B equals to A E upon के किसमें, ई सी में। सिमिलर फॉर्मेट में ये वाला क्वेश्चन हमारा यहाँ पर परफॉर्म होगा, तो ध्यान से इस क्वेश्चन को देखिएगा बच्चों। In triangle A B C, D and E are the point on the side A B and A C. D और ई कोई पॉइंट है मेरे साइड ए बी और ए सी के ऊपर रेस्पेक्टिवली, सच that D जो है वो पैरेलल है किसके, बी सी के पैरेलल है। ठीक है, अगर ए डी की वैल्यू आपको सिक्स दे रखी है और डी बी की वैल्यू आपको नाइन दे रखी है, ये आपको यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस सिक्स है और ये कितना है नाइन है, और ए ई की वैल्यू आप लोगों को दे रखी है कितनी, एट सेंटीमीटर, तो ए सी पूछा गया है। अब आप लोगों को मैंने बताया था कि क्वेश्चन को किस तरीके से करना है। सबसे पहले ट्रायंगल सेलेक्ट करो। इन ट्रायंगल कौन सा लिया आपने, ए बी सी वाला ट्रायंगल लिया। मुझे पता है यहाँ पर क्वेश्चन में दे रखा है D E is parallel to किसके है आपके, बी सी के पैरेलल है, है या नहीं है? अगर इसके पैरेलल है तो अब बस एक्सप्रेशन लगाओ, A D upon D B equal to A E upon में कितना करना है आपको, ई सी करना है। तो बेटा अब मेरे पास ए ई की वैल्यू दे रखी है, ए सी मुझसे पूछा है, आराम से निकाल सकते हैं अपन ए सी कैसे, ए ई प्लस का ई सी करके। तो पहले यहाँ से आप A D upon D B की वैल्यू प्लेस कर दो, सिक्स बाय कितना नाइन प्लेस कर दिया, is equals to A E की वैल्यू आपने एट प्लेस कर दी और ई सी। अब होप सो सब लोग यहाँ से ई सी की वैल्यू तो निकाल ही सकते हो। ई सी आपका कितना आ जाएगा, ई सी को ऊपर भेज दो, एट नाइन जा नाइन एट जा कितना सेवेंटी टू अपॉन में कितना सिक्स हो जाएगा। सिक्स की टेबल में हाँ सेवेंटी टू कितने टाइम्स आता है बेटा सबको पता है। तो ई सी की वैल्यू आप लोगों की यहाँ पर आ जाएगी कितनी, ट्वेल्व सेंटीमीटर, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, तो ट्वेल्व सेंटीमीटर आपका क्या आ गया ई सी। अगर ई सी की वैल्यू आ गई आपकी कितनी बारह, तो अब अब आप आराम से निकाल सकते हो क्या ए सी। तो ए सी कैसे होगा, ए ई प्लस का ई सी यानी एट प्लस का कितना ट्वेल्व, और बारह और आठ कितने होते हैं बीस, ट्वेंटी सेंटीमीटर। ईजी वे है, आराम से इसको देख के हो कर सकते हो, बीपीटी अप्लाई कर सकते हैं अपन इजी गोइंग में। ठीक है, डन। इसका मैं फुल प्रूफ सॉल्यूशन भी आपको दिखा देता हूँ, ध्यान से देखना।
Here is the solution. D is parallel to B C दे रखा है, करना कैसे है आपको एग्जाम में, ए डी की वैल्यू दे रखी है, सारे डेटा आपने प्लेस कर दिए। टू फाइंड ए सी, आपको ए सी निकालना है। In triangle A B C D is parallel to B C है, तो बाय बी पी टी आपने अप्लाई कर दिया। A D upon D B equal to A E upon E C. A D की वैल्यू दे रखी थी सिक्स, डी बी की वैल्यू दे रखी थी नाइन, ए की वैल्यू दे रखी थी आपके पास एट। आपको ई सी निकालना है तो ई सी आपका निकल जाएगा आराम से ट्वेल्व सेंटीमीटर। फिर आपने ए सी निकाल दिया, ए ई प्लस का ई सी करके एट प्लस का ट्वेल्व, ट्वेंटी सेंटीमीटर आ गया। I hope so यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं आई होगी। अब ना ओपन चलते हैं अगले वाले क्वेश्चन के ऊपर, ध्यान से देखना वो क्वेश्चन क्या कह रहा है। Here is the second question. D and E are point on the side A B and A C of triangle A B C. यानी अब आपके पास ट्रायंगल है कौन सा, ए बी सी आपके पास ट्रायंगल है। अब इस ए बी सी वाले ट्रायंगल के अंदर आप लोगों को क्लियर कह रखा है उसने, क्या क्या कह रखा है कि ट्रायंगल ए बी सी में such that D is parallel to किसके है, बी सी के है। तो लगाओ, सबसे पहले तो क्या बनाएंगे अपन, ट्रायंगल बनाएंगे। तो मैंने ट्रायंगल बनाया ए, ये बी और ये कौन सा सी ट्रायंगल बना लिया। अब आपने यहाँ पर बना लिया ये डी और ये कितना ई, कोई दिक्कत नहीं है किसी को भी। अब डी और E are the point on the side A B और ए सी पर दे रखे हैं respectively of triangle A B C के, और डी को बोला है ये पैरेलल है किसके, बी सी के, और A D upon D B का रेशियो दे रखा है फोर इस टू सेवन, यानी मुझे आधा काम तो करके दे रखा है उसने, कितना फोर बाय कितना सेवन, और ए सी पूरी मेरे को डिस्टेंस दे रखी है कितनी सिक्स पॉइंट सिक्स। तो शुरू करते हैं अपन हमारा खेल, ध्यान से देखना बेटा कैसे करना है। तो सबसे पहली बात मुझे निकालना क्या है, ए ई निकालना है, और ए सी उसने पूरी डिस्टेंस दे रखी है मुझे सिक्स पॉइंट सिक्स, ठीक है। डी ई पैरेलल है किसके, बी सी के पैरेलल है डी, तो यहाँ से मुझे आधा रेशियो तो पता चल जाएगा। लेट कर लो ए ई को थोड़ी देर के लिए आपने क्या मान लिया, एक्स मान लिया, तो ई सी कितना हो जाएगा बेटा आपका, ई सी इक्वल टू हो जाएगा, क्योंकि ए सी माइनस का क्या कर दूंगा मैं, ए ई कर दूंगा, होगा नहीं होगा। ए सी की वैल्यू मुझे क्वेश्चन में गिवन है कितनी, सिक्स पॉइंट सिक्स माइनस का ये कितना कर दिया एक्स, तो सिक्स पॉइंट सिक्स माइनस का एक्स हो गया। अब ट्रायंगल कंसिडर कर लो, इन ट्रायंगल कौन सा, ए बी सी कंसिडर किया, डी ई पैरेलल है किसके, बी सी के, तो बी पी टी अप्लाई कर लेंगे। बी पी टी अप्लाई करेंगे तो ए डी अपॉन में कितना D B equal to A E upon में कितना आ जाएगा आपका, ई सी आ जाएगा। कोई दिक्कत नहीं है, सारे डेटा अप्लाई कर देंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। देखना देखें कैसे करता हूँ, ध्यान से मैं इसको रब कर देता हूँ ताकि अपने पास थोड़ी सी स्पेस एक्स्ट्रा हो जाएगी, है ना। ये तो समझ में आ ही गया होगा। फिर मैं एक बार आपको फुल प्रूफ सॉल्यूशन भी दिखा दूंगा ताकि आप उसको भी अच्छे से कर पाओगे। अब सी, अब A D upon D B मुझे दे रखा है, इसके बाद कंटिन्यू कर रहा हूँ बेटा, ध्यान से देखना। फोर बाय कितना seven equals to A E आपका है एक्स और ये आया था ई सी आपका सिक्स पॉइंट सिक्स माइनस का कितना एक्स, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, फोर इंटू सिक्स पॉइंट सिक्स किया तो ट्वेंटी सिक्स पॉइंट कितना आ गया आपके पास फोर, माइनस का फोर इंटू एक्स किया तो फोर एक्स इक्वल टू कितना आ गया आपके पास सेवन एक्स। तो यहाँ से सेवन फोर एक्स को उधर भेज दूंगा, four x plus seven x eleven x equals to twenty six point कितना फोर। एक्स की वैल्यू आप आराम से यहाँ से निकाल सकते हो, निकल जाएगी एक्स की वैल्यू। कितनी आएगी एक्स की वैल्यू, एक्स इक्वल टू आपका आ जाएगा कितना twenty six point four divided by eleven, यानी कितना टू पॉइंट फोर सेंटीमीटर। एक बार आपका एक्स आ गया तो ए ई पता लग गया आपको, जो कि कितना है आपके पास एक्स है, ठीक है। तो ए ई की वैल्यू आ गई आपकी कितनी, आंसर आ गया आपका कितना टू पॉइंट फोर। डन। चलो फुल प्रूफ सॉल्यूशन देखते हैं, ध्यान से देखना। Here is the solution. D and E are the point थे हमारे पास, A D upon D B देखा था, गिवन है D parallel to B C और ये आपका A D upon D B four by seven. A की वैल्यू एक्स दे रखी है, पहले ई सी निकाल लिया आपने सिक्स पॉइंट सिक्स माइनस का कितना एक्स करके। अब मुझे पता है ट्रायंगल ए बी सी में डी पैरेलल है बी सी के, तो A D upon D B B P T apply कर दिया आपने, A D upon D B equal to A E upon E C. A D upon D B की value four by seven, x upon six point six minus का एक्स कर दिया, क्रॉस मल्टीप्लाई किया, ट्वेंटी सिक्स पॉइंट फोर माइनस का four x, twenty six point four, four x को उधर भेज दिया इलेवन एक्स, सॉल्व करिए एक्स की वैल्यू आ गई, जो एक्स की वैल्यू है वही ए ई की वैल्यू है, कितना आ गया two point four. Done. I hope so कोई दिक्कत नहीं आई होगी। Now proceed to the third question, ध्यान से देखना बेटा कैसे करना है। Now here is the question, pause कर सकते हो वीडियो को और वीडियो को पॉज करके यहाँ तक का सॉल्यूशन ट्राई कर लो, फिर मेरा सॉल्यूशन देख लेना, ठीक है। अच्छा लग रहा है तो बेटा लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा चैनल को, ताकि और भी ज़्यादा इसी टाइप के से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस अपन तुम्हारे सामने ला सकें और परफॉर्म कर सकें। तो ये फिगर दे रखा है मुझे four point one zero, four point one zero figure दे रखा है, नंबर कुछ भी हो सकता है, है ना। P M is parallel to A B, P M जो है, लिसन, पी एम जो है वो पैरेलल है किसके, ए बी के, और पी एन जो है ये वाला पैरेलल है किसके, पी ए डी के। अब पैरेलल दे रहेंगे तभी बीपीटी अप्लाई कर सकते हो। जल्दी से बीपीटी अप्लाई करो, ट्रायंगल सेलेक्ट कर लो, कौन सा ट्रायंगल, ए बी और सी वाला। तो मैंने ट्रायंगल सेलेक्ट किया, इन ट्रायंगल कौन सा, ए बी और ये सी वाला ट्रायंगल ले लिया। ए बी सी में मुझे दे रखा है कि पी एम जो है वो पैरेलल है किसके, ए बी के पैरेलल है, है ना। अगर पी एम ए बी के पैरेलल है तो बीपीटी अप्लाई कर सकते हो, कैसे, सी एम अपॉन में कितना सी बी, ध्यान देना, सी एम अपॉन में कितना B M, sorry C M upon में कितना बी एम, C M upon में कितना B M equal to P C upon A P हो जाएगा ना। तो पी सी अपॉन में कितना कर दिया आप लोगों ने, ए पी कर दिया, पहली बना लेंगे यहाँ से। Here is the first equation done. दूसरा ट्रायंगल ले लो बेटा, इन ट्रायंगल कौन सा, ए सी डी, ए सी डी वाला ट्रायंगल ले लिया। अब ए सी डी वाले ट्रायंगल के अंदर बहुत ईजी है आप लोगों को, क्या कर देंगे अपन, वही सेम बीपीटी अप्लाई करेंगे, है ना, क्योंकि इसके अंदर मुझे दे रखा है कि जो पी एन है वो पैरेलल है किसके, ए डी के, हम्म, ये पैरेलल है, तो अप्लाई कर दो वापस से वही बेटा, पी सी अपॉन में कितना A P equal to C N upon D N, तो C N upon D N apply कर दिया, इसको बोल दिया इक्वेशन नंबर सेकंड। अब ध्यान से देखो बेटा, यहाँ पर आप लोगों की कुछ चीज़ें इक्वल आ रही होंगी, ये P C upon A P, P C upon A P common है, यानी ये, ये वाला जो इक्वेशन है वो इक्वल आ जाएगा आपका किसके, ये सी एम अपॉन ये किसके इक्वल आ जाएगा, C N upon D N के, और शायद यही मुझे निकालना है। तो C M from first and second कर देना, सी एम अपॉन में कितना B M equal to C N upon में कितना डी एन कर दिया। अब चाहिए क्या था, B M upon C M चाहिए था, उल्टा कर लो इसको, रिवर्स कर लो, तो आपका जो रिजल्ट है वो आ जाएगा बी एम अपॉन में कितना सी एम, ऑन रिवर्सिंग लिख देना आगे, on reversing B M upon C M equal to D N upon C N. बहुत आसान है, सिर्फ बी पी टी का आपको प्रॉपर फॉर्मेट में लगाना आना चाहिए, अपने आप हो जाएगा। नाउ इसका सॉल्यूशन देखते हैं, ध्यान से देखना। हियर इज द सॉल्यूशन, ध्यान से देखो क्या कह रहा है ये आपका। In figure P M is parallel to A M, P N is parallel to A D, B M upon C M equal to D N upon C N करना है। वही सेम बेटा, ये वाली जो चीज़ है वो इसके पैरेलल है और ये वाली जो लाइन है वो इसके पैरेलल है। जब आपस में पैरेलल है तो वही ट्रायंगल सेलेक्ट कर लिया आप लोगों ने पहले, ए बी और सी वाला। देखो ए बी और सी वाला P M is parallel to A B हो गया, C M upon C M upon M B, C P upon A P, B P T apply कर दिया, पहली बन गई, ठीक है। फिर ए सी डी लगाया, P N is parallel to A D, C N by D N, C P upon A P, B P T apply करके फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकेंड, दोनों के अंदर आपका कॉमन आ रहा है, कौन कॉमन आ रहा है, C P upon A P, C P upon A P, यहाँ दोनों जगह दिख रहा है, तो ये दोनों चीज़ें आपस में इक्वल हो जाएंगी, तो दोनों इक्वल होंगी, रिवर्स कर दिया तो ये आ गया। तो इस टाइप के पैटर्न क्वेश्चंस होते हैं बेटा जो हमारे पास काम करते हैं। आप जल्दी से इनको पैटर्न क्वेश्चंस को कर लो, बहुत अच्छे से। अच्छा लग रहा है लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करिएगा, आपके सब्सक्रिप्शन से ही हमारे पास चीज़ वेरी करेगी। Subscribe the channel more for more and more board pattern questions we have to discuss in the next video. तो till then bye bye everyone, take care. Here is the matrix classes and myself Dr. Gaurav Vijay, and we have to proceed to the next one. Bye.